हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है भाई। आज हम आपको बताने जा रहे हैं प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस योजना के तहत सरकार जो भी छोटे दुकानदार होते हैं, जिनमें सड़क किनारे ठेले लगाने वाले, रेहड़ी पटरी वाले, साथ ही जो फल सब्जी, लॉन्ड्री, सैलून, पान की दुकान वाले, ये सभी जो रोड के आसपास छोटी दुकानें लगती है, उन सभी को सरकार दस हज़ार रुपये का लोन तुरंत देती है इसका आवेदन करने पर। तो भाई अगर आप भी इनकी श्रेणी में आते हो तो आप इसका ऑनलाइन फॉर्म भर के तुरंत अपने खाते में दस हज़ार रुपये तक का लोन पा सकते हो। सरकार ने ये योजना एक जून को चला दी है। सबसे बड़ी खास बात यह है कि इस पर सरकार ब्याज में छूट भी देती है। अगर आप टाइम पर रुपया चुका देते हो तो आपके ब्याज में सरकार कुछ माफी भी कर देती है। तो सरकार ने इसके लिए पाँच हजार करोड़ रुपए का आवंटन का लक्ष्य रखा है। यानी कि भाइयों, अगर छोटे दुकानदार इस योजना के तहत फॉर्म भरते हैं तो तुरंत उनके खातों में दस हजार रुपये तक का लोन सरकार डाल देगी। तो ये तो रही भाइयों इसकी जानकारी। अब हम आपको बताते हैं इसके लिए ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार।
देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको वेबसाइट बताते हैं S T T P slash P M Svanidhi dot
करते हैं। हम आपको ऑनलाइन आवेदन करके भी बताएंगे। तो हमारे वीडियो के अनुसार पूरी video देखना। Mohua dot G O V dot in. देखो भाई, जो हमने वेबसाइट आपके सामने लिख रखी है, आपको भी यही गूगल में टाइप करना होगा, तभी जाकर ये वेबसाइट ओपन होगी और आप इस पर ऑनलाइन आवेदन कर पाओगे।
देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपके मोबाइल में ये क्रोम ब्राउज़र आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, इस क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो इस क्रोम ब्राउज़र को हम ओपन कर लेंगे। ओपन करते ही हमारा गूगल खुल गया। अब इस गूगल में जो हमने वेबसाइट आपको दिखाई थी अभी स्क्रीन पर, हम उस वेबसाइट को टाइप कर लेते हैं। हमने वो वेबसाइट कॉपी कर रखी है तो हम इसके सामने पेस्ट कर देंगे। तो आपको भी सेम टू सेम ऐसे कैसे लिख लेना है, S T T P slash P M Svanidhi dot Mohua dot G O V dot in. ये आपके सामने वेबसाइट लिखी हुई है, आपको भी ऐसे कैसे ही गूगल में टाइप कर देनी है। और इसको कर देते हैं हम सिंपल सर्च। देखो दोस्तों, हमने ये वेबसाइट सर्च कर दी है और वेबसाइट सर्च करते ही कुछ इस प्रकार आपके सामने वेबसाइट खुल चुकी है। थोड़ा सा नीचे तक आपको दिखा देंगे। अभी तक टोटल फॉर्म इसमें एक लाख पैंतीस हज़ार चार सौ बारह फॉर्म टोटल एप्लीकेशन आ चुके हैं, जिसमें से अड़तालीस हज़ार तेरह सौ छब्बीस लोगों के लोन सैंक्शन हो चुके हैं, दस हज़ार रुपये का लोन। और ये फॉर्म जो कैंसिल हुए हैं एक लाख बारह हज़ार, एक लाख अट्ठाईस हज़ार छः सौ चौबीस। और भी कुछ इससे नीचे फॉर्म दिखाते हैं, planning to apply for loan. यहाँ पर आपको पूरी पूरी डिस्क्रिप्शन दिखाई देगा अगर आप इसको पढ़ेंगे कि लोन के लिए किस प्रकार आवेदन करना है। तो यहाँ पर सारी सारी जानकारी लेंगे ना, हम आपको लोन का फॉर्म भरना सिखाते हैं। तो सबसे ऊपर ये वेबसाइट के ऊपर देखो, यहाँ पर लिखा रहा है apply for loan, apply for L O R और पी एम डैशबोर्ड। लेकिन हमको लोन के लिए फॉर्म भरना है तो अप्लाई फॉर लोन के कॉलम पर क्लिक कर देना है इस वाले पर। तो इस पर हम सिंपल क्लिक कर देंगे। अप्लाई फॉर लोन पर क्लिक करते ही देखो भाइयों, ये इस प्रकार कुछ खुल जाएगा और यहाँ पर आपके पूछेंगे आपके मोबाइल नंबर, जो आपके मोबाइल में मोबाइल नंबर है वही यहाँ पर डाल देना। तो उससे क्या होगा कि आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा। हम भी हमारे मोबाइल नंबर डाल देते हैं।
ये हमने हमारा मोबाइल नंबर डाल दिए, ये यहाँ पर हमने मोबाइल नंबर हमारे डाल दिए हैं। उसके बाद में I am not robot के इस पर क्लिक कर देना है आपको। देखो भाई ये क्लिक लग जाएगा, यहाँ पर क्लिक करते हैं इस डब्बे पर, ये राइट क्लिक लग गया। और उसके बाद में देखो नीचे नीचे ऑप्शन आता है रिक्वेस्ट ओटीपी, तो इस रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। सबसे पहले मोबाइल नंबर, फिर यहाँ पर टिक और उसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी, तो रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आ जाएगा। उस मैसेज को यहाँ पर देखो ये ओटीपी का ऑप्शन आ रहा है बॉक्स, इसमें डालना होगा। तो ये टाइम ले रहा है दो मिनट उनचास सेकंड के अंदर। ये देखो मैसेज आ चुका है, तो वो ओटीपी डालना है इकहत्तर अड़तीस इकसठ। तो हम यहाँ पर मैसेज आ जाएगा, तो आप वहाँ से ओटीपी डाल देना। अब ये वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पर इसको हम ओटीपी को वेरीफाई कर लेंगे। वेरीफाई ओटीपी, हमारा जो ओटीपी है वो वेरीफाई हो चुका है। तो दोस्तों जब आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद में साइट कुछ इस प्रकार से खुल जाएगी। और खुलने के बाद में यहाँ पर ये कैटेगरी पूछ रहा है, ए कैटेगरी है street vendor of possession certificate of vending COV identity card. तो दोस्तों इसको फॉर्म को वही भर सकता है जिसको सरकार ने, अगर आप रेहड़ी या थड़ी लगाते हो तो आपके पास आपका सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, आइडेंटिटी कार्ड जो सरकार देती है। क्योंकि अगर आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर क्लिक करते ही नीचे एक आइडेंटिटी कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने रेफरेंस नंबर, जो कार्ड के रेफरेंस नंबर होते हैं वो भरना होगा। भरने के बाद सर्च करना होगा और जो आपका कार्ड आ जाएगा सेलेक्ट करके उसके बाद ही आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना होगा और तभी आपका फॉर्म भरा जाएगा। क्योंकि उसके बाद में आपको पूरी डिटेल भरनी होगी, fill detail, upload certificate, certificate भी अपलोड करना होगा और उसके बाद में आपका सबमिट एप्लीकेशन होगा। तो सबसे पहली बात है आपके पास वो सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, क्योंकि हमारे पास अभी तक कोई सर्टिफिकेट नहीं है, इसलिए हम इस फॉर्म को भर नहीं सकते। हमारा खास मतलब था आपको पता चल जाए किस वेबसाइट के जरिए ये लोन का एप्लीकेशन भरा जाता है। तो जिन भाइयों के पास सर्टिफिकेट है वो यहाँ से सर्टिफिकेट अपलोड करके इन चारों कैटेगरियों में से कोई सा भी सर्टिफिकेट आपके पास जो भी है तो आप यहाँ से ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हो। तो दोस्तों अब आपको पता चल ही चुका होगा वेबसाइट के बारे में कहाँ से फॉर्म भरना है, तो आप इस वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। साथ ही भाइयों इसमें सारे के सारे जो रेहड़ी पटरी थड़ी वाले, पान की दुकान वाले सभी इस कैटेगरी के अंदर आते हैं। सभी को दस हज़ार रुपये तक का लोन यहाँ पर फॉर्म भरने के बाद तुरंत मिलेगा। या फिर आप आपके पास पास में जो भी नज़दीक में ई मित्र केंद्र होता है, कंप्यूटर की दुकान, वहाँ पर भी आप अपना सर्टिफिकेट ले जाएं जो सरकार ने आपको दे रखा होगा, जिसको आइडेंटिटी कार्ड भी बोलते हैं। उस आइडेंटिटी कार्ड को ले जाकर आप ई मित्र केंद्र के जरिए भी इसका ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हो और आपके खाते में दस हज़ार रुपये तक की राशि आ जाएगी। तो दोस्तों अभी तक आपकी कोई भी समस्या हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके लिए नई वीडियो लेकर आएंगे, उसमें आपकी सारी समस्याओं के हल बता देंगे। इसलिए कमेंट जरूर करना, साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना फेसबुक और व्हाट्सएप पर, ताकि उन सभी को भी इस वेबसाइट के बारे में पता चल जाए और वो भी ऑनलाइन आवेदन अपने घर बैठे मोबाइल से कर पाए। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।